मैं तो सारी कि सारी क्लास अभी देखना अभी देखना अभी चल रही है तो बता दिया करो ठीक न अभी एक क्लास रिवाइड वो रह जाएगी जिन बच्चों की रह गी है चल देर लॉस और नहीं कर पाए ठीक है चल अनक्वी वोकली का मतलब आपको समझ लग गया डैट मीं करीद वो क्या करेंगे वो एंबिग्वास होएंगे वो एंबिग्वेस होएंगे मत्रूं कलियर होएंगे ठीक है तीघक है त्यूर्ट का मतलब होगा है नेगल और चाहुत कह अन। तो अगर आई से यू शुड्ट स्पीक अन इक्वीवोकली या एक पॉलिटीशन शुड्स पीक अन इक्वीवोकली इसका मतलब क्या है कि पॉलिटीशन को साफ साफ तरीके से बोलना चाहिए ठीक है ठीक है अगर मैं एक अपना ऑपीनियन बता रहा है कि politicians खास करके दूज एंकर्स आज कल ठीक ना देश पीक इक्वीवोकली टूदा गुवर्मेंट ठीक ना देश पीक इन अन इक्वीवोकली टूद पीपल इक्वीवोकली मतलब अम्बिग्विवसली ठीक ना तो जैसे अब भी बिहार एलेक्शन चल रहे थे तो क्या लालू क का चलेगा question mark clear तो नहीं न अन्निक एक आजेगा equi-opedia और प्रींग इसमां आड़िक नेधो क्या धी जब देश वी सूर्य आगे बड技 ऑ गया nda factor चलेगा question mark equi होक लीट तो जब वह किलियर नहीं करते हैं तो that means that person is ambiguous that person is equivocal okay ex-culpate culpate culprit याद रखना है culprit क्या होता है बता हूँ इस person is a culprit दोशी बिल्कुल सही बाद दोशी क्रिमिनल जो आल्रेड़ी एक सजाब भुखत रहा है तो उसको बोलते है culprit ठीक है ना ex-culpate मतलब जो पहले होता था अब वो एक सधारन नागरिक बन चुका है वो उसके उपर जो गिल्ट लगा था उसके उपर जो इल्जाम लगा था उसके उपर जो blame लगा था that person has been exed exed मतलब खतम कर दिया गया जिसको क्या मैं ऐसे लेख सकता हूँ free from blame ओके तो पहले आप culprit थे पहले आप दोशी थे लेकिन अब नहीं हो तो आपके उपर जो blame लगा था वो खट चुका है तो एकस कलपी चल्पड इस इज़ी रहत करना वाइजत बरी आ हर्मन एकस कलपी बहुत बढ़ी आ टीकर विंडिकेट भी होता हूँ हम आगे जा निंदे नत्स वर्डिस मर्जिन तरे सद्सक्राइब केंडी घंडी गयुण्पा थो लिए लोली पॉस अने होता है यहां टॉफी जो होती है उसको आनडी वह Griffika नहीं चाहिए ना गेंडी कॉन उगलवा सकते हो आप तो जो truthful होते हैं और straightforward होते हैं या frank होते हैं ठीक ना that persons are candid ठीक ना तो एक coffee with Karan आपने सुना होगा लालच देना नहीं होता बेटा यह मतलब होता है कि बच्चे मन के सच्चे यह तो याद रखा होगे ना सच्चे मन के सच्चे तो candy कौन खाता बच्चे और बच्चे मन के क्या होते हैं सच्चे होते हैं वह truthful होते हैं वह straightforward है उनके पास घुमाओदार बाते करने का वह वह ताइम नहीं होता अब अगर मैं आपको बात करूं can you connect this word with circuitousness circuitous circuitous इसका उल्टा काम होता है can you connect this word with equivocal can you connect this word with Candid frank बाते करना यह दोनों वर्ड इसके अंटॉनिम्स हैं खुद याद कर लिया आप आपने circuitousness equivocal are opposite in meaning to Candid ठीक ना Candid pictures लेते हैं true pictures लेते हैं एक आव एक शूव भी आता है कॉफी विद करने ना तो क्या इस वर्ड का आप इसको इस यो का नाम चेंज कर सकते हैं तो Candid with current Candid मतलब truthful with current straightforward with current ठीक ना are you getting this point जो मजी जिस तरह से आपको वेटा easy लगता है you can learn this out ठीक है next word is xp8 xp8 का मतलब होता है amend करना या rectify करना या अपनी कल्कियों को सुधार ना ठीक ना तो एक बता एक pirate pirate का मतलब क्या आता है आवर्ड एनीवर्ड किसी बंदे ने ये वर्ड सुना हो और रिपेंट करना बहुत बढ़िया जगजीत को जी क्या बात है पाइरेट का क्या मिन होता है ये ये इस पाइरेट ऑफ दा कैरेवियंस नहीं देखे दे डाकू जो सुमंदरी डाकू होते हैं ठीक ना तो एक्स का मतलब आपको बता दिया डाकू था पहले अब वो क्या क गलतिया सुधारने की कोशिश कर रहा है पहले वो क्या था डाकू था कौन सा दाकू था डाकू पता ना पाइरेट कौन से होते हैं जो जैसे जैसे जैक्स पर हुआ है येस बिल्कुल अर्विवन कोट इट इसी तो तो में कमेंट्स मतलब तू रैक्टीफाई करना टू में कमेंट्स दाट मीन्स तू में कमेंट्स मतलब अपना भी आपको जो बताया मैंने ठीक ना अपनी गलतियों को सुधारना ठीक है तू टू एक्सपाई एट ठीक है तू रैक्टीफाई माई मिस्टेक्स ओके तू मेंग चेंज बहुत पढ़िया दीक्षा अगे आता है एक दिन पहले आप पेपर के त्यारी कर रहे हो पी लिम्स की है आप बड़ा्त हैंचन में नहीं कि क्या करो जड़ाना शुक्ति अब आपके बमट्स बता पढले पढले अब जल்खाई तो एक थो छिर्म्स आप प्री हैंशन को मैं किस तरहां से लिख सकता हूं अब हैब को अब लिखतू है यह परी लिखा हुआ है हैं चण का मतलब समय देखे हो है सं सं को बोल रही है माघी पड़ ले बेटा कल तोमारा परी काप पर है तो कैसा महाल हो का बड़ा खुशी दार महाल तो नहीं न उने वाला तो एक वह आती है तो दैट इस एप्रिहेंशन अर्विवन कॉट इनको साफ कर लेता हूं मैं ठीक है नेक्स्ट वर्ड इस डिस्पैरिश डिस्पैरिश का मीनिंग होता है तुब्लिट्न करना किसी को नीच काना तुम मेरे लड़ी नहीं तो यह बहुति है तो किसी को नीचा दिखाना किसी को बिलिटल करना to speak ill of something ठीक है न कि यार वो तो बड़ा ख्राब बनता है ठीक है यह है वो है किसी के बारे में ill talk करना तो that means disparage जिसको कैसे रखना है पैरेज का मतलब याद है डिस पैरेज को किसी तरह से यार रखना है आपने डिस पैरेज लट में शोव इन डिफरेंट कलर डिस डिसकरेज समवन यस डिस डॉट डिसकरेज विकल से संकतिके बीचे एक करना कि करना बैक पिछइंग करना मिलते है तो आपका बहुत बड़ अच्छा उल्याप के लिए्स एक भारी करना है विए डिस करना ब्रक निब ले जाती है इसकी बात कर दिस्क ब्रेक खराब हो जाती है आप कहां लेके जाते हो गैरेज में पर वो जो मेकानिक होता है वहाँ पर वो सच्टी सी साइकल वाली ब्रेक डाल देता है उसे ठीक है आप उसको क्या बोलो गयार पड़ा अच्छा काम किया तुने क्या बात है सो इनोविटिव ऐसा तो नहीं बोलोगे आप उसके ऊपर क्या बोलोगे या तिरे को इतना काम नहीं करना आता एक काम दिया था देर को वो भी तरको टंक से करना नहीं आता है आप मैनेजर को जा कि उसके बारे में कम्प्लेन करो गया आप उसके बोलोगे कि सर ये कैसे बंदे आपने आए इनको एक प्रेक का नहीं पता इसको ठीक है ना तो डिस्पैरेज मीन्स तू बिलिटल समबडी तू तो है कुछ नहीं चुगली करना तो होता है कि आप एको मतलब वह गये हो आप डॉक्टर हो तो एक मतलब यहां किसी मतलब बहुत बड़े आदमी हो तो यह नीचे वाले बंदे को आप जानते ही नहीं हो गये ना चुगली यह उसकी करते हैं जो आपका बंदा जानता हो ठीक ना पर तो आप उसको बोलोगे यार यह तो ड्राइव इस बात नीं करने मेरे को आपसे बात करने आप ऐसा निंग भूते कई थी आपने मैनेजर को बुला के ला तेरी अभी श्क्यात लगाता हूं यह सक्वोड भी बोल सकते हो करें मैं सको ठीक है बट स्कॉल्डिंग का भी डिडिंडरी थोड़ा थोड़ इता है, डिसक बड़ा तो चाइड करना, स्कूल्ड करना, डिस्पारेज करना, almost similar in meaning ही हैं इसारे के सते हैं, okay, altruist, altruist मतलब होता, that one person, selfless person, जो बंदा अपने की बारे में सोच के, बिना सोचे, मतलब लोगों की help करता, that person is an altruistic person, ठीक है, altruist, यहां इसको आप इस तरह से भी याद करते हो, जो हर एक बंदे को trust करता हो, all trust, trust बोल सकते हैं, trueist को trust बोल सकते हैं, जो बंदा, सब बंदों के उपर, selflessly trust करता हो, selflessly, उनको, उनका care करता हो, that person is altruistic person, ठीक है, that will be a selfless person, that will do a selfless activity, या altruistic activities, मतलब, किसी के उपर धयावान होना, किसी के उपर, अपना बिल्कुल सब कुछ छोड के, unselfishly, किसी की help करना, welfare करना, गरीबों का, can you connect this word with poverty, hunger? Though there are many, yes, Mother Teresa was an altruistic person, yes, बहुत बढ़िया, though there are many NGOs that provide altruistic activities to alleviate, to ameliorate the condition of poor, ठीक है न, but the government, it is a prime duty of the government to ameliorate the conditions of poor, समय लगा, कुछ, तीन जार वर्ड बोल गया है, इसमें, कि मैंने ये बोलने की कोशिश किया, कि चाहे यहाँ पे बहुत सारी, unselfish NGOs हैं, जो कि, गरीबों को, गरीबी से, निकालने का काम करती हैं, येस, Apostol ji is an altruistic person, ठीक है, अल्ट्रिस्टिक मैं, बिल्कुल सही बाला, can you connect it with altruism, ये altruist, येस, embryonic, embryo, ये देखा अपने embryo, तो जब जब मा के पेट में बच्चा होता है, तो उसको बोलते हैं, येस, embryo, ठीक है न, आपको पता होगा, embryo means जब बच्चा डिवलप हो रहा है, तो ये complete तो नहीं न, वह बच्चा भी, it is in early stage, या undeveloped, या rudimentary, तो हम क्या बोल सकते हैं, कि government ने एक अभियान चिलाया जी, बेटी पढ़ाओ, बेटी बचाओ, अंदोलन, but it is in the embryonic stage, तो जब म मैं बोल रहा हूं embryonic, मतलब early stage भी हो सकता है, undeveloped, अच्छी साथ उसको develop नी किया गया है, उसको rudimentary है, या यह वाली चीज है, ठीक है, okay, everyone got it, ठीक है, embryonic means, good, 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 next we move on to, बोर तो नहीं होगे, बोर होगे तो हम बंद कर देतने हैं, बताएए, it's easy, okay, ठीक, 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 चलो करते हैं, पर कर लेते हैं थोड़े सा, जल्दी जल्दी करते हैं, काफी time लग गया मेरे को तो, I thought कि ये खतम करूंगा जल्दी से, चलो, पर यह है ता कि इस से आपको याद जरूर रहता है, ठीक है ना, time जरूर लगता है आज च इस तरह से आद करना, वोगता से, अभी काम चल रहा है, कल तक आपको मिल जाएगा, ठीक है, I will show you, कैसे आपकर आ, ठीक है, बीटा अभी यह है, कि दस करवात देता हूं, ठीक ना, बट कर दे देखते हैं, ऐसा कुछ, रोचका करने की कोशिश कर कर कर, कुछ ना कुछ जू कि डव किसको बोलते हैं बतक को ठीक न आपने कभी देखा होगा डव टेल इस तरह से आके जोड़ते हैं डव जो होते हैं यह देखो इस तरह से कि अड़ित अबने के वह कहाण है कि मस्यों होगा वह कि आप इख है मैं नहीं के अनुद इस नहीं के इस नाए मिए यह कर दोता है लेट मी शो यूँ डव टेल का मतलब होता है डव सापनियास आपने देखा होगा डव टेल का मतलों का हार्मनी में जोड़ना जैसे यह वाला हिस्सा इसके साथ बड़ा अच्छे से जूड़ जाएगा देखो ठीक ना यह इदर चले जाएगा यह इदर फिट हो जाएगा तो शुड़ना ठीक ना तो इसको बोत है ड्रव टेख ठीक ना तो हार्मनी में लग रहा है बोगा अच्छे से जूट रहा है अच्छे से सामने आ रहां हार्मनी से ली आ रहा है ठीक कर थोबी टेल का मतलब होता है let me show you एक मनटेकन एक में शोयू यूँ शेर माइ स्क्रीन जीए ठीक है आई यू सेंग इस यह दिख रहा आपको दूस्वेंज थीक है वह आपस में इस तरह से आ रहे हैं तो एक हार्ट मन रहा है ठीक है ना दिख रहा आपको इसी तरह से सोचो कि यह जो आपका टेल जुड़के एक तरह से पैटर्न बन रहा है तो वह एक बड़ा अच्छी तरह फिट हो रहा है एक दूसरे में तो डोवी टेल मींस हार्मोनियसली फिट तुगैदर जुड़ जाना आपस में जैसे की क्लॉग वग होता है ठीक ना फिस फिसाइल का मतलबता है एफटलेस बिना किसी काम किये ही आपको अगर यूपी ऐसी बे जगा मिल जाये तो तो डैट विर फिसाइल थिंक तूडू ठीक है एफटलेस ठीक है ना नोट हाड तूडू इसली डन परफॉर्म ठीक है आपने देखा होगा इसको याद कैसे करना स्धूर्श प्लस्माइल डिए अपने देखा हुआ क्पटी श्रम गास्व तो उसमें हो बड़ी इसली एफटलेसली आपके उपर कुमेटी करता है ना तो एफटलेसली जो आपके फेस पर इस फेसाइल ठीक है ना देखा आपने कभी इस एजी ठीक हार विंचर ठीक हैं हा अपने शादी में ऐसी चीज चाहती हूं तो एक लड़की देख रहे हो हार बिंजर का मतलग इस तरह से लिख सकता हूं हर फिंगर कि वहां ब्लफिंट कूँ इस तरह से लिख वहां जिखाए सब्सक्राइब हूं हमश परिंजर。 का के में हर्? ये सारी चीजे. होती हैं, हार्बिंचर हो गया, फोर रनर हो गया, यह सारी चीज़े हो गया, इस आर हार्बिंचर, इन्डीकेट, येस, बिल्कुल सही बार, आगे चलते हैं, जल्दी-जल्दी से 10-15 वाड और करेंगे, फिर हम आज क्लास यही के खतव करेंगे, I will take your class on Monday, अच्छे से, उसमें 2-5 गंडे की अच्छे से class होगी, and we will finish Health and Diseases and Immune System, in that class, next class से हम nutrition स्टार्ट करने, ठीक है जी, done, ये भी class जो रही है, इसलिए मैं लगा रहा हूं, आपका वर्ड का, क्योंकि ये Saturday है, तो आपके पास टाइम होगा इंतने सारे वर्ड को लिखने का और समझने का, four beer, four beer का मतलब होता है, abstain करना, ठीक है, abstain का मतलब छोड़ देना, restrain करना, अपने resist करना, जैसे कई बार क्या लगा होता है, डाक्टर ने आपको बोला कि दारू नह ना पीनी पड़े मेरे को, ठीक है, four beer, आपको ऐसा लेंग ना, चार पियर, four beer का मतलब समय लग गया, चार बेरी, चार बेरे प्रे के आप अपने पापा के पास चाहोगे, बात करने, पापा, let me tell you about my ex-girlfriend, ठीक ना, नहीं करोगे न, you will abstain, you will resist कि मैं किसी से बात करूँ या मम्नी से बात करूँ जाके, या न, घर नहीं चाना, ठीक है, that means four beer करना, okay, everyone, it's easy, gain say, gain say का मतलब होता है, deny करना, refuse करना, ठीक न, तो आप, आप अपना काम कर रहे हो, आपकी पतनी आपको बोलती है, इसका मतलब क्या है, gain, इसको मैं इस तरह से लेक सा ता हूँ, again, gain को again ले बात करके बताईए, four beer करना मतलब, पर हेज करना, ठीक है, कि भई, मैं बात ना आई करूँ, तो अच्छा है, डारूपी के लोग क्या करते है, four beer करते है, कि मैं बात ना आई करूँ, तो अच्छा है, मेरे मुझ से बहुत कुछ नीगल जाएगा, ठीक है, तो, हाँ, फिर से करो, बिलकुल, again से का मतलब होता है, या again से का मतलब होता है, फिर से करो, दुबारा से करो, ठीक है न, तो again से मतलब, again से का मतलब, फिर से बताओ, दुबारा से बताओ, ठीक है न, तो again मतलब, फिर से बताओ, तो आप अपनी बीवी से बात कर रहे हो, आप अ तो इतना बोलेगे इतने चीज़ से मैं क्या यहां पर अकले बात कर रही हूं तो यू विल से देट विल जिए बिनाई मैं क्यों बताऊंगा ना फिर उउगली करके बात करेगी और उगली से वो यह कब आपको वो मतलु डाडना चुरू कर देगी और डाडने से वो कब पात लड़ाई में पहुंच आएगी इट विल टेक घरी लेस्टाइब अभी ना उचा-उचा बोलनी रहा हूं को कि दिवानों के भी खान होती है ठीक ना दिस इस केंसे ओके अगेंसे मतलम डिनाई क करना रिफ्यूज करना से सम्थिंग डाडिस ओके डन है जिमनी है जिमनी जो मीर लेकर जे दिक बंदा दिक रहा है यह अपनी सिग्रेट भी एक नोट सो का टॉलर का वह भी नोट जला के तो अपनी वह जला रहा है तो इसके पास इसको ऐसे लिख सकते हैं है मनी हे मनी I will be इंफ्लेंस मेर क्या हो गारा आजिसके पास पैसा होता उसके पास इंफ्लेंस होता उसके पस अथोरेटी होती है, तो है जैमनी है जे मनी हैगी मनी अथारटी इंफ्लूंस लीडर्शिप ठीक ना तो यू कैना आल्सो है यहां पर आप उसकी फोटो भी डाल सकते हो जियो के संस्थापक की क्या नाम उसका मुकेशंबानी की है ना उस तरह से दारू को गुल रहा है पापलो एसको बाती फोटो भी लगा सक की करते है अल्सॉंदूस है ना वब टूगवी जाते हो यह अंपर इस तरह से जाते हैं यहां पर लोग जाना нहीं जाते हैं इस यहां जाते हैं या trucs ना मुझ जाते हैं ना मुझ एसी जंग जंगल है वहा पे नहीं हम लोग ना जाते हो जादा यहां जो लोगा पर आलान परतान ना हो जादा नहीं जाते अवो इस प्लेस पंपर लोग वहां पर जगह कैसी होगी बहुत है सब्सक्राइब को आपने कैसे याद करना फीट का बता है फीट क्या होती है कि यह सिर्फ किस्मत हाँ जो लोग किस्मत पे सिर्फ किस्मत पर ही यह डेस्टिनी पर ही डेस्टिनी यूश्टिन किस्मत डेस्टिनी बगवान पर यह जो होता है वह अच्छे लिए होता है यह mentality को ब्लॉंग करते हैं तो वह किस तरह के परहणे होंगे पसिमिस्टिक होएंगे बिलीव इन दढ़िणा देस्टिनी बलीव ऀन द वीटव किन डेस्टि मनि दे गवाही नहीं, वह टेस्टिमन्य होता हूए, कि जो होता है अच्छा करता है, बघवान सब कुछ अच्छे के लिए करता है, सबुछ का भागे लिखा हूए, बहुत बड़ जो जो लोग भागे पे depend करते हैं आपको बता कि हमुझ कौफी लोग होते हैं यह जो हुआ चलो अच्छे के लिए हुआ, ठीक है ना, मैंने यह चूज किया, यह रास्ता चूज किया, यह फिल चूज की तो अच्छे के लिए की, ठीक है ना, तो आप इस तरह से अपने मन को समझ एक फैटलिस्टिक लोग होते हैं एक लोग होते हैं जो अपना काम खुद करना है तो जो लोग फेट पे डिपेंड करते हैं इस फैटलिस्टिक अवर्वन कॉट इट इसको आप लिख सकते हो तो आपने क्या देखा एक लड़की है छोटी सी लड़किया वो द्रखत के उपर चड़के एक बिल्ली को बचाने जा रही है यस गेलंट्री का मलत बता होता है करेज ब्रीव शिवल्री ठीक ना ये बाली चीसे होना ब्रीवनेस होना एक इसका ऑपजिट हो सकता है ठीक है यह बिल्कुल बिलीव निए करते जो गोर्ड़ पर बिलीव निहीं करते हैं ना तू गैलंट्री मतलब जो ब्रेवनेस के लिए आपको वाड़ मिलते हैं जो गैलंट्री आवाड्स तो गार्ल ऑंट्री चड़के उसने जान बचाई एक और बच्चे के भी लिख सकते हो यहां आप एक बिल्ली के बच्चे के भी जाहन पचा सकते हो ठीका तो डहत इस जहन गैलंटरी अवर्यबन ब्रेवी ब्रेवी ब्रिवरी सिंपवा सिस वस्ट नेक्सट वरिस इस कितनी वर वह यार कितनी रहे बस तू दिन रहे बस तीन या थीन रहे या तीन आ हो आपर एक उपीडियों होना जो बाकि जो लोग opinion समझते हैं जो majority का opinion हो उसके अलग आप ने लिखा ठीक है न कुछ अलग सोचते हो आप तो हैरेसी तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि हर ऐसे हर ऐसे को ऐसे लिख सकते हैं हर ऐसे हर ऐसे का मतलब होता है कि एक लड़की है हर मतलब लड़की उसने इस तरह से लिखा मतलब जो आप सबने ऐसा ऐसे कोई किसी ने नहीं सुना होगा किसी ने ऐसा नहीं उसका जो ख्याल थे वह बिलकुल opposite थे जो सारे लोग सूचते हैं ठीक ना जैसे कुछ लोग होती हैं जिनका यह जो ट्रांसचेंडर होते हैं इनके उपर जो व्यक्तिवत्व होता ह सारे सुसाइटी क्या बोलती है they should be ostracized, इनको एक अलग से दर्जा नहीं देना चाहिए, इनको अपना इचेंटर करने का कोई हख नहीं होना चाहिए, नॉर्मल हमारी बातिया है, वेदीक से आरहें हैं लेकिन एक लड़की है कैसा यसे लिखते हैं, जो वह इस तरह से कार होना चाहिए इनका भी right to fundamental rights होने चाहिए इनको भी इनको भी सरकार को dpsp बनाना चाहिए क्या यह ब्вал कुछ पुछ बहुत सरी अपकॉमत तो जो orthodox होते हैं जो change नहीं करते हैं यह orthodox इस heorthodox का opposite है ठीक है ना होना भी चाहिए यह भी होना चाहिए आप इसको एक लड़की आसा ऐसे लेखती है चूट कहती है कि का सिस्टम बहुत कर लता है यह नई होना चाहिए और आउट-फ्दा बॉक्स है यह आउट-फ़ पी इन है यस बिल्कुल सही तो घ्रिसी अब यह होता है, Felicity, Felicity का मतलब होता है Intense Bliss या बहुत ज़ला खुश होना, ठीक है न, तो आपने देखा होगा Facilitation, Facilitation ceremony देखे कभी आपने, आपको बोलते हैं कि अब इस function का Facilitation किया जाएगा, इस function में आपको facilitate किया जाएगा, facilitate मतलब आपको आदर सतकार दिया जाएगा, आपको degree दी जाती है, जब तो उसको बोलते है, Facilitation ceremony है न, तो Facilitation जब आपको मिलती है, जब आपको degree मिलती है, तो आपको देखे कितने खुश होते हो है न, तो वो जो एक आपने देखा होगा, amused होना, happy होना, bliss होना, तो इस और felicity का मतलब समय लग या, चलिए, forsake, sake मतलब छोड़ देना, four मतलब पांस छोड़ देना, renounce, abandon, ठीक है, give up, ठीक है, तो एक आपने, आपने वो हिंदी में एक word भी होना, भगवान के लिए मुझे छोड़ दो है, for the sake of God, please leave me, इसकी इंगलिश यह बनती है, ठीक है, तो forsake मतलब, forsake मतलब, छोड़ देना, renounce का देना, एक आपने शाद मोवी भी देखियो है, जोड़ देना, जोड़ देना, ठीक है, जोड़ देना, गिए गिवाप करने, ठीक है, जोड़ देना, तो एक रूसीफाइद नहीं होता है, जो भी है बटा, I'm not very much sure, right, Forsake Me, Forsake Me मतलब, Abandoned, आपने मिरे, को छोड़ क्यों क्यों कर दिया है, इना, क्यों कर दिया है, ठीक है, तो I have read a lot about Christianity, ऐसी बात नहीं है, यह चलो आगे चलते हैं तो क्या मीनिक होता है यह आपने देखा गरूलस इसका मीनिक होता है बहुत जला जो वरबोस हो बहुत ज़ला टांकिटीव जो ऐसे लोग भी आपने देखिया होएंगे जो बहुत ज़ला बाते करते हैं हज से जाता है ना बहुत ज़ला बाते गरते हैं तो that means that person is carolus डिके ना इसको आप कैसे याध कर सकते हो तो बहुत ज्यादा गर्ल से बात करने वाला कौन सा बंदा होता है गाल लडी यहां आप ओलोगे बहुत जाट का मतलब होता है देखो डल सट का मतलब होता है प्लेजन तो हीर प्लेजन तू यह यह मेलोडिय स्फश्व अच्छा गाना होना है न है डालन सिट इसको या लड़कर ऑड़का देखे चलेगी होती है तो बड़ाई ड़ा बरेस्ट मूर में होता है और से बठा उता कुर्सी पे प्यानों में है न बड़े गंदे-गंदे शौन बजा रहा होता है तो उसका वाव तो यह गाना तो यह कैसे गाना सुनाएगा बहुत अच्छे मेलोडियस सॉंग सुनाएगा यूफोनियस ठीक रहा है याद है अच्छे मेलोड़न दरीट फॉर्टूर्स किस्मत लगपाल यह लगणाएगा आख आपर श्रॉट्रॉर्स मेलोड़ना लगणा लगणाएगा तो चांज आप लिए लॉट्टल करता है यूप की लट्री लॉट्री लगई लॉट्टली एट हो और फॉर्ट्ट यूश्यू वाइद गया एक्सिदेट तकदीर टिक ना तकदीर इस लाग डेस्टनी लॉक इस आइपके लॉकिस्टिंग लॉक्टी बंदा इस फॉर्चूएस फॉर्चून से आधर ना लास्ट इस इस है इस लाइप प्रॉड लो पर यह पी होरेंड वस्ट का और से याद रख्शोंग जो बंदा हॉर्ध वहरेंड रहा हो कसा वंदा होगा चो एक दाइक बंदा हो आर्खेश्म रिख त्रह वारनी पर्लीपर ध़सलं स्ट्रआन से लयाद रहा여ग테म में इस बंदे के साथ कसे जोड़ोगे यह बंदेने बिल्कुल स च्टायल से रहा हो यापना ज्ज्मा डनल जो उसको सूट करता एकुरेट है उसना अच्छे से अच्छे से अच्छे से सब कुछ कवर किया हुआ ठीक न तो इपसर डैको लेट यह हूंग मैं न बिलकुल नीट अंड क्लीन है ठीक थी तो एकुरी इस ब्रेशन तरियर यह जंट्लम लिए जंटलमन जैटील का भी जानी का मिनिक है नेक्स सेरेब्रेशन आप देख रहो ए सेरीब्रम ये वाला हिसाब है आपका रेंस का मैं सूचना हमीश करना देट तौन करता आपका ब्रेज का है अगर मैं आपको जैसे च्राओंगा भी दूबरीन का काम होते है सोचना थिंग करना तो तो एट मैं सैडिवरेशां तो सैरीबुरल या सैडिवरल हुना सै रिब्रल हमिस्फिर के बारे में बात करना ठीक है न सैरीब्रलंप क के हैं लिवर और लंग्स का याद का फुल मनरी तो उसी तरह जब आपकी दिमाग की बात करोगे तो भीक्राइब तो सैरीबड का मतलब होता है थिंकिंग करना कंट्यमप्लेट करना मतलब सुवचना और याद करना रिफलेक्ट करना पुरानी की जों को याद करना तेट सब्सक्राइब है नेक्स्ट वी मूव वान टू टीस थ्री वर्ट्स यह भी हो गया जंटील याद जंटील अभी पड़के हैं एलिगेंट स्टाइल जेंटलमेंट का मतलब जंटील तो यह पर से इस वरी जंटील एलेगांट सोफिस्टीकेटर वैल ब्रैट नीट एंट क्ली तो एक और वर्ड पड़ा अभी हमने इमैकुलीट तो वो भी आप यहां पे लिख सकते हैं ठीक है फ्रिस्क अनौता फ्री ओफ रिस्क आपको बता बता है कि जैसे आप अभी कहीं मतलब गए हो अगर मैट्रो स्टेशन में गए हो तो स्पोज एक बंदा है उसके पास अथ आपकी वो दलाशी दी जाती है जब आप एयर पॉड में जाते हो तो फ्रिस्क किया जाते है रिस्क मतलब आपको रिस्क किया जाता है याट मिस्थ सर्च पर सन वेपन फर वेपन यह मैं रोड ब्रग्स के लिए ठीक है गलैब्र ग्लैबूरस को याद कैसे करना इसका कर्क्रेदे तो Tôi सब्सक्राइब और नियुक् sow Mitsub 만들 जी इस फ्रिस्क नो हीए और प्रजैक्शन को यह भी बिल्कुल जैसे वह विट से नी करते वीड से आपकी स्किन को साफ एक चाहिं किया घ्रता है तो इल्र 的 मतलब आपको याद रखने है ग्लैमर्स, ग्लैमर्स दिखने के लिए ग्लैमर्स पता है? जू कलमhouse प्हूटिफल दिखने के लिए, ग्लैमर्स का मतलब होता है, क्लम अपता है धर्लो तै है आपको अपने बाल बूल तरने पड़ते है हर जगा से लड़कियों के लिए खास करते हैं तो डिखने के लिए यू नीट ग्लेबरास एसमाइल अब कर लगे कि नहीं हो जब बिल्कुल स्मूथ हो रही है और निकले तो ग्लेबरास वीट करके यू विल बिकाम ग्लेबरास गोरी अभी आप तो जो बड़ा ब्लड थ्रस्टी हो जिसने बड़ा ब्लड शट किया हो आपको पता है जो इंडिया में कितनी बार आया था वो हर बार वो कितने लोगों को मारता था तो यह पर सिनिस गोरी है तो गवरी मतलब है ठीक है हूम इज हो में या मतलब रिस्पेक्ट करना या रिगार देना गया आप इसको कैसे कर सकते हो हों प्लास एजुआ लुग कहा रहते हैं ओल्ड इज में रहते हैं वह स्वैक्ट करते हैं तो देकरिक को सबस्कार और एक नौरम फ्का मतलब होता है पर्षिक जो इ Governor हो हमें तो फार्क नहीं पड़ता है जैसे कि प्रमार्मर के ओपर क्या बीधरी है, that person is ignoramus person. ignorant and stupid, invicile. that is ignorant. आण या तभी फोटो इसी तरह से लगाई है लास्ट लाइड अप्रोक्सिमेटली अप्रोक्सिमेटली कर सकते हो ठीक है है 60 that's very good to 60 words अब हो गया around 50 words मैंने पहले कराए थी तो 110 words वो जोगे है let's do something now do let's do brainstorming what is brainstorming कुछ connection करते हैं इनका word के साथ let's do let's pass एक दो मिनट what does this mean word means calentry बताई बहुत बढ़िया ब्रेफ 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 बर्स ब्रेफ बर्स परसंट्यस इसका एक वर्ड और पड़ता विस बोल्ड और ब्रेफ a person who is bold and brave ठीक ना who takes bold decisions ठीक ना who takes yes audacious spelling check कर लेगा ना who a u d audacious audacious बहुत बढ़िया audacious एक होता है अच्छा मतलब बोल्ड एक होता shamelessly audacious उसका क्या मिनी होता है shameless जो मतलब हज से ज्यादा shamelessly audacious person हो एफंट्री बहुत बढ़िया effrontery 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 बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया जी कोमल जी बहुत बढ़िया चलिया अगर मैं एक पुब और याद करता हूं गोरी वट इस कोरी मेंस गोरी-गोरी ब्लट ब्लट थ्रस्टी ठीक ना जो जैसे कि अगर हम बात करें अ ब्लट थ्रस्टी जो पर्दा होता है लेक गोरी मुहम्मद गोरी वाजे ब्लाद थ्रस्टी या गोरी परस्टी किना ग्लैबरस इसका क्याम ही नहीं होता है स्मूथ बिल्कुल सभी बहुत बढ़िया इस परसन हुज वेई टाकिटिफ बहुत जादा पाते करता है गाल लडी जिसको आपने बोला था भी कहुंसा वर्ड ता गाल लडी बहुत बढ़िया बहुत बढ़ी आप बहुत आप बहुत और ऑफ और प्यावर्ट प्रोंस और चक्रवाई था टाकिटिफ पकेलरस यस केलरस जो गाल लड़की जो यूएससे इस बात कर रहा है गैलरस अस गयल, गयल का मतलब गल, जो बहुत ज़ला यूजय की गर्ल से टाउ करता है, तो वो क्या करेगा? समाई किहाँ? गड़ड गड़ड घड़ड एूज़। अन्दर वर्ड इस हैरेशी टेची कि अरेशी वार डशेया हैरेशी वीज़। जल्दी जल्दी है इसी मेंस इफ्रेंट पीजिए अलग से पीजिए अपना दूसरों लोगों से बिल्कुल डिफरेंट टायप की ठीक एक न एक उता पेंडू सोज एक उता शहरी सोज समय सकते हो विच वन इस हैरेशी तो न गुट फोर सेकर न फोर सेक ओ लोड वाय है व्य सेक पक्लीक को सेकना कि वक करना अब्याटन करना उन्हां सकरों परीया बहुत न मीय थोप्री यह जूछ फ nell the less तर्म मेंचेंच कि इंस ब्हुत नियुक्तिव फ्लेजन्टसом मैलोडी आपकिप्लाइस भॉट बधिया वहोट बधिया चुछ बधियागी शोफिया जी और व nella की अडीम्त-चोर तरीकियर फ्हर्म अव्रिल्च इस जी और म ठीलाइं तो आपके कानों के लिए बहुत सुनदर यदर मीश्मेंग साथ यह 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 वट यूफोनियस यूफोनियस वारे इल्टेक्ट बाहत बदलद टूएस यू वर्ण यूफोनियस वरीट्ट शूपबू उफोनियस घिक एड़न दो बिवटे टार्ल टुड़ एस अल्टुड फ selfless person बहुत बढ़िया है बहुत बढ़िया हार बिंचर हार बिंचर हार बिंचर बहुत बढ़िया इंडिकेशन करना हर फिंगर कैंड़ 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 करते हैं उनको क्या बुला जाता है पड़ी जल्दी सब्सक्राइब गया यह कि बहुत पड़ी का सब्सक्राइब है कि इंद था और वर्ड जाहिए ठीक है, बहात बड़ी है, एक word होता है, let me check, apprehension, fear, nervousness, बहात बड़ी है, बहुत पड़ी है, if you meet a person who is exculpate, इसका क्या मतला होता है, exculpate, free from blame, बहुत पड़ी है, बहुत पड़ी है, excellent, बहुत पड़ी है, XPAI8, XP8, बताइए सका जा मनी हाँ, XPAI8, XP8, repent to make change, yes, बहुत बड़ी है, बहुत पड़ी है, बहुत पड़ी है, if I say, some person I found an arcane door in the railway station, arcane means, बहुत पढ़िया संचे नहा यह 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 युटाव गुडग वट इस दिसमीन गैरी कर्चार बस तो मेर बहुत बहुत पढ़िया थेखिक ना बहुत पढ़िया भाहत पढ़िया इफ आई से दिलिजंट वन इसे दिलिजंट वर दस्मीन दिलिजंट बहुत पढ़िया जी बहुत पढ़िया इफ आई से अमेलियूरेट मेरे वर्ड लिखने से पहले आपको पता लगे जाता है इफ आई से दा वर्ड इस कॉर्पूलेंट कॉर्पूलेंट आई से जिलिए अक्से भी फ्ट आखल अगे एक्सेवली लेडं वर्ड़ धे एथि पन्रू प्रमट उट पूंस ट्रू कॉंस टोत। आ लोकटा पंस्या खन करने झामत्रापन कहार्ट वाथ बसकते हैं, इसे टियाँ की यह झाहिए, Всा तो बाद व्यूत्र इडापी, की क्ववेलिस एक मितस्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्टंध अशीचिछीचcü райण य데 यू Apost पॉरेंट एर यूरी बहूर्णला इस एक उख धूरियस Baum na a person is dolorous that is sad what is the other word for the sad that we learn today another word for sad both body are despondent that's so true that's so true if I say a person is dawdling killing time what is the other word for killing time or delaying or slow in the book it's part of the journey linger kill time or quit put up a G per hour a daughter carna dilly-dally car now a concept of a car for data can't put a letter let me check yes पड़ाता क्राम में याद कि याद आजेगा येस हर सिम्रंप्रीट को और जी क्या पादा एक्सलें ताइले तोरी यादे ताइले तोरी गुट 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 चेस्टाइस करना good what do you mean by if I say that word is chide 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 sad करना no scold करना रिब्यू करना किसी को hatana kisi ko kariya kotiya sunani rebuker you know that person is rebuked if I say contrive on right contra in the night that's guilty very good so smart if I say a person person is aloof alone of sad he gonna if I say the person is x acting his job is accepting accepting means very good palvi demanding he gonna board are a demanding job on a accepting job no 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 elevation के लिए कौन सा था what does exalt mean yes good that's so smart yeah so smart that's very good if I say capitulate करना what does that mean capitulate good as good as good as good you know what you can do it like lecture तो लगे आता है यार बट क्या करें यह भी जुरूरी है multiply by it to three sentences each ठीक है और से लेक्टर तुड़ा सा ना आपको जुगाना बढ़ता है तो इसलिए मैं थोड़ा सा इंट्रेस्टिंग करना देता हूं लेक्टर को तांकि आपको यह मत लगे कि यार शर्फ वालो जिब्ड़ा ही जा रहे हैं ठीक है थोड़ा सा इंट्रेस्टिंग करना बढ़ता है कभी ठीक है चलो अच्छी बात है आपको अच्छा लगा लगा लेक्टर तो we will continue with this thing ठीक है okay we will continue from the Monday thank you better or question was not you can say you can ask me anytime okay thank you better bye believe is related to hope you're gonna feed trust is just your trust can be blind trust can be logical also okay thank you okay bye test होगा संडे को ठीक है संडे को टेस्ट होगा आपका दस से बारा के लिए मैं आपको इंडिकेशन बता दूगा कि कब होना चाहिए या होगा या कैसे होगा लेकिन दो से पांच वाला आपके उपर है आप उसी दिन भी दे सकते हो अधिक है या बिए सकते हो टेक है टेस्ट बेंस पर मन्डे से जाद लेट नहीं करना आपने ठीक है सबीन सकते हैं से यह एक रात को यो यो कन आल्वेस है को अट libraries आउनलाइन करने हैं ठीक है थैंक यू बटा बंस अगें बबाए